नमस्कार दोस्तों फिर चेक बार आप सभी का मेरे इस नए वीडियो में स्वागत हैं उमिद करता हूँ कि आप से बच्चे होंगे, स्वस्त होंगे आज हम 27 तारीक के इंकम के बारे में बात करने बारे हैं आज 28 तारीक है, तो कल मैंने एक दिन में कितना आर्निंग किया, इसके बारे में आज हम जानने बारे हैं तो हम प्रायम प्लस में कल मैंने कितना ट्रिक मारा, कितना आर्निंग हुआ इसके बारे में तो आज हम जानेंगे और कैसा मेरा दीन रहा, कितना किनोमेटर गाड़ी चली, और कितना सेंजी लगा, और कितने घंटे काम किया, इसके बारे में हम थोड़ा सा समझेंगे तो चले फटबट से वीडियो को शुरू करते हैं, तो वीडियो पूरा देखिए, और वीडियो पसंद आता है, तो जरूँ से वीडियो को लाइक किजिए, share किजिए और अपना कमेंट जरूर दीजे, और यह अपने हैं तो जरूँ से चैनल को सब्सक्राइब करके ही तो कल मैं लग बग 9 बज़े के असपास है घर से निकला था साधे यह बज़े के असपास तो पहली anping प्राइम प्रस की मुझे पनवेल से लगी थी वह है पनवेल से लेकर तलोजा की लिए तो नव बजे मुझे पिकप था और मैंने जो है तलोजा ड्रोप किया तो तलोजा जब मैंने ड्रोप किया तो यहां से जो पनविल चे तलोजा लगबग 15 से 16 किलिमेटर था और उसके लिए जो है मुझे मिला था 376 रुपेस पहले ट्री ट्राइम प्लस के थी हाना तो मुझा जो मिलता है वो ले लेता हूं कर Random Jayamadbs में ल०折स पर सुब हैं है उसमें मुझें मेंने ँबर मिला तो मुझे मिलता है नयरूल की तो मैंने ले ली उसमें मूझे तो नेरूल में भी मुझे लगबख 2-30 गंटा में इंतजार किया ट्रिफी नहीं लगए ट्रिफी नहीं लगए ओला भी चाले उबर भी चालो में बद रहे थे फिर मैंने वह आगे पीसे घुमा तो वहां से मुझे फिर से उबर ट्राइम में ट्रिफ लगती है वह है तलोजा मेट्रो स्टेशन के यहां गी तो मैंने ले ली उसका लगबख मुझे 3.30 क्या सबस मिला तो मैंने ट्रिफ ले ली तो तलोजा तो मेट्रो स्टेशन के यहां पर गया वहां पर मैं एक गंटा बेटा और वहां से मुझे ट्रिफ लगी प्राइम प्लस की ट्रिफ लग ड्रोप करते करते कितना गंटा लगबग तीन गंटे फिप्टी वन मिनिट लगा लगबग चार गंटे लगए फुल ट्राफिक था और किलोमेटर था 75 किलोमेटर में विरायर में गया मुझे मिले 1476 रुपे यानि लगबग जो है 15 रुपे मिले ऐसा आप काउंट किजे तो लगबग 3.30 बज़े की ट्रिप थी और मैंने उसको साड़े 7 बज़े ड्रोप कि फिर वहां पर मैंने इंतजार किया और मुझे तुरंट वहां से ओला की फिक बोकिंग लगी फिक बोकिंग यानि ओला बुकिंग देता है अपनी तरफ से उन्होंने मुझे अंधेरी की तो लगबग 12 बज़े तक घर पहुंच जाओंगा उसके सबसे मैंने ओला की ट्रिप ले ले तो उसमें क्या होता है चलो जाते हैं जहां पर लोकेशन दिखा था उस लोकेशन के सबसे में वो MEP के हिसाब से में जा रहा था और मैं अंधेरी पहुंच गया था और मेरे जो ड्रोप लोकेशन था जो OLA ने फिक बुकिंग दी थी उस ड्रोप लोकेशन के हिसाब से में वहाँ पर पहुंचने वाला था और लगबाग 500 से 700 मीटर पहले जो है i212 तो मुझे ओलाने मिली वह öla प्राइम प्लeस में मुझे ट्रिफबाजी कहां कि अपने को हारगर की लगे ले लिमें Light अब ऑद्समें मुझे मिला था लगबग 696 अर्प कर दो था था 35 किलोमेटर और एक गंटा 24 मिट लागा, यानि मैं उनको ड्रोप किया लगबक जो है साड़े बारा बजे के करिब जो है उनका मैं बारा बजे के करिब ड्रोप किया और घर पर फिर वहां से में खाले आए, मैंने बढ़ा अभी रुखने कुछ मतलब नहीं बनता, बारा बजे थे, वहां साथाट किलोमेटर है घर तो मैं वहां से खाले आ गया यहनि लगबग जो में साड़े बारा बजे तो मैं घर पूंचा तो इस प्रकार से जो है कल मेरा काम हुआ था तो ओला में टोटली इंकम यहां पर आप देखिए ओला में टोटल इंकम जो है दो हजार पांचो आठ टु 287 तो कितना हुआ था 2995 रुपिस का जो है कल का इंकम हुआ था और इसमें से जो सी एंजी लगा था लगबग 800 रुपे का इसमें से सी एंजी लगा था तो आप पकड़ लीजे कितना हुआ 2195 यानि लगबग जो है 22 रुपे कल का अनिंग हुआ था और गाड़ी घुमी थी लगबग 240 कैस पस यानि 240 कैस पस जो है गाड़ी कल घुमी थी तो आप पकड़ लीजे सुबे 9 से लेका रात 12 बजे का अगर आप काउंट करते हैं तो कितना टायम होता है तो लगबग जो ह है कल 15 गंटे काम क्या घर पे आते हैं 15 गंटे काम हुआ तो कल मतलब तीन ही ट्रिप लगी थी लेकिन फिर भी ठीक ता तो अगर ओला की फेक बुकिंग का आज अगर हमारे अकॉंड में काउंट होता है तो वह अगर 911 रुपे अगर हमें मिलता है 911 या पी 900 रुपे हमें मिलता है तो हमारे लगबग जो है से एंजी निकालकर हमारा तीन हजार से उपर का इंकम हो जाएगा तो यह अच्छा माउंट है लेकिन नौसर पर मिलना चाहिए नहीं मिला तो भी अभी क्या बोलें मतलब चलो सीखने के लिए मिलेगा इस से यह हम लेते हैं पोजिटिव लेते हैं तो कल इस प्रकार से मेरा इंकम हुआ तो कैसा इंकम रहा मुझे आप जरू से कमेंड करके बताए ओला में दिक्कत क्या हो रहा है कि वह कहां पर ही भीज रहा है हमको ड्रोप लोकेशन पता नहीं चलता पर अगर यह वह करता है कि हम अगर जैसे के टीटे वाला ग भीजा तो हमको कलें तक लाना चाहिए वह से विर्यार उन्होंने भीजा तो हमको कम से कम बोरोली साइट लाना चाहिए यह अगर प्रायम प्रेस करता है तो हमें ट्रिप लेने के लिए दिक्कत नहीं होगा तो ऐसा यह मेरी परस्टनल सोचे तो चलिए आज की वीडियो मे मुझे कमेंट करके बताइए तो चलिए अगले वीडियों मिलेंगे तब तक करें बाई बाई थेंक्यू फर वाचिंग